हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सब अच्छे हैं। और आज अपन बात करने वाले हैं BSc second year. BSc second year में जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं उनकी बात करेंगे। देखिए, ये जो क्वेश्चन मैं आपको करवाऊंगा ये मोस्ट क्वेश्चन है, इन्हें आपको याद कर लेना है और अपनी बुक या नोट्स ले लीजिए, उसमें लगा लेना है। मैं आपको गारंटी के साथ कहता हूं कि 2021 की आपकी जो एग्ज़ाम आएगी उसके अंदर ये जो क्वेश्चन है रिपीट होंगे। मैं बार-बार आपसे यही बोलता हूं कि 2021 की जो एग्ज़ाम होगी उसमें ये क्वेश्चन है ज़रूर रिपीट होंगे। आप पिछले पाँच वर्षों के जो सोल्ड पेपर हैं उनको भी हल करके जाना, क्योंकि वहीं से भी question 50% question solve paper से आपके मिलेंगे। ये मैं गारंटी के साथ बोल रहा हूँ। यदि नहीं मिलता है तो फिर आप कहना कि सर नहीं मिल रहे। तो आपको मैं गारंटी दे रहा हूँ इस बात की कि अपने जो आज की क्लास है इससे एक क्वेश्चन आपके ज़रूर आएगा। तो जो मैं क्वेश्चन इसमें बताता हूँ उनको एकदम आपको लगा लेना है, अपने नोट्स या बुक लेके बैठिएगा और एक बार देख लेना है आपका जो पेपर आता है किस टाइप का आता है, क्योंकि मैंने जो ये क्वेश्चन है ये एक पेपर के आधार पर ही आपको बता रहा हूँ, ऐसे नहीं बता रहा अदर की तरह कि आपको एक पन्ना पे लिख लिया क्वेश्चन और फिर बता रहा हूँ, ऐसे नहीं कर रहे। अपने बोर्ड पे क्लासेज अभी नहीं चला रहे हैं क्योंकि टाइम बचा है बहुत कम, और आपको यहाँ पर पूरा जो क्वेश्चन है मोस्ट वो बता देता हूँ मैं आपको। और क्लासेज अपनी प्लेलिस्ट में मिल जाएंगी, इनके हल भी आपको लगभग लगभग मिल जाएंगे। तो आप सभी को पता है first paper inorganic chemistry maximum marks तैंतीस नंबर होता है और थ्री आवर का आपको टाइम मिलता है। और सबसे मोस्ट बात मैं आपको बता दूं कि आप अपने चैनल Science Foundation, अपने चैनल Science Foundation को सब्सक्राइब कर दीजिएगा एंड लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। देखिए दोस्तों, लाइक ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि मैं इसमें आपको नाम इसलिए बताता हूं अपने चैनल का क्योंकि काफ़ी लोग हैं जिन्होंने अपनी जो वीडियो है उनको डाउनलोड करके डाल रखी है। इस वजह से आपको इसको लाइक एंड शेयर करना है अपने Science Foundation चैनल को। आगे देखिए दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि जो इनकी पीडीएफ है वो आपको टेलीग्राम पे मिलेगी और टेलीग्राम पर आपको कैसे ज्वाइन करना है नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ से टेलीग्राम पर चले जाइएगा। अब देखिए यूनिट फर्स्ट जो है इसके अंदर से क्वेश्चन किस टाइप से क्वेश्चन आया है आपके, ये देखते हैं। यूनिट फर्स्ट का क्वेश्चन नंबर वन है कि निम्नलिखित के संदर्भ में संक्रमण दांतों के सामान्य लक्षणों की विवेचना कीजिए। निम्न के संदर्भ में संक्रमण दांतों के सामान्य लक्षणों की विवेचना करनी है। देखिए पहला है परिवर्ती ऑक्सीकरण अवस्थाएं, दूसरा है चुंबकीय गुण, चुंबकीय गुण और सह उत्प्रेरकीय गुण। देखिए परिवर्तीय ऑक्सीकरण अवस्था, चुंबकीय गुण और उत्प्रेरकीय उत्प्रेरकीय गुण और गलनांक एवं क्वथनांक, और एक और है डी डी संक्रमण, संक्रमण जो है, इनको आपको क्लियर कर लेना है। तीन तो ये हैं और दो एक मैंने बताया आपको गलनांक एवं क्वथनांक को, और दूसरा है आपका संक्रमण। इन चार जो टॉपिक हैं इनको एकदम क्लियर कर लेना है क्योंकि यहाँ से दो एग्जाम में ज़रूर आएंगे, गारंटी के साथ आएंगे। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर अपना जो फर्स्ट का अथवा में है वो देखिए। क्वेश्चन नंबर दो कि द्वितीय व तृतीय श्रृंखला के संक्रमण तत्वों के त्रिविम रसायन को समझाइए। द्वितीय व तृतीय श्रृंखला के संक्रमण तत्वों के त्रिविम रसायन को समझाइए। ए हो गया। अब इसका बी देखिएगा, अच्छा क्वेश्चन है, इसे भी आप लगा लीजिएगा, मोस्ट है। और बाद में इन सभी के स्क्रीनशॉट ले लेना, मैं आपको सभी को बता दूंगा, इनके स्क्रीनशॉट एक बार ले लेना। देखिए बी है, यहाँ पर दूसरे का बी है, आयनन ऊर्जा वर्ग में ऊपर से नीचे आने पर घटती है, लेकिन तृतीय संक्रमण श्रृंखला की धातुओं की आयनन ऊर्जा अपने से ऊपर वाले तत्वों से अधिक होती है, क्यों? तो इसके बारे में आपको लिखना है और मोस्ट क्वेश्चन है, बता दूं मैं आपको। सी है, संक्रमण तत्वों के रंग तथा स्पेक्ट्री व्यवहार पर टिप्पणी लिखिए। संक्रमण तत्वों के रंग तथा स्पेक्ट्री व्यवहार पर टिप्पणी लिखनी है। अच्छा क्वेश्चन है और सरल क्वेश्चन है, बिल्कुल नॉर्मल क्वेश्चन है, आप कर सकते हो इसको। <clears throat> आगे देखिए यूनिट सेकंड जो है यहाँ से देखते हैं। फर्स्ट यूनिट के क्वेश्चन आपको पता चल गया। अब देखिए सेकंड यूनिट जो है यहाँ से देखिए, तीसरे का ए है, जो क्वेश्चन नंबर थ्री है उसका ए है, वर्नर सिद्धांत के अभिग्रह्य लिखिए। वर्नर सिद्धांत के अभिग्रह्य लिखिए। बी है पश्च बंधन को उदाहरण सहित समझाइए। बी है पश्च बंधन को उदाहरण सहित समझाइए। और सी है निम्नलिखित यौगिकों के आईयूपीएसी नाम लिखिए। अब आईयूपीएसी नाम है, यदि आपको निकालना नहीं आता है तो कमेंट बॉक्स में बताइएगा, एक क्लास में अपन आईयूपीएसी नाम निकालना सीख लेंगे। अब देखिए सी ओ एन एच थ्री का होल फाइव एच टू ओ और सी एल थ्री जो है इसका आपको आईयूपीएसी नाम देना है। और second C R N H three six C O C N six जो है इसका भी देना है। और K three A P C N six जो है इसका भी आपको आईयूपीएसी नाम तीनों का देना है। अब देखिए इसके अथवा में जो यूनिट सेकंड है अपने, उसके अथवा में जो क्वेश्चन पूछा गया है, जो फोर नंबर का क्वेश्चन है उसे देखते हैं। देखिए संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। ए है अष्टफलकीय जटिल यौगिकों में प्राकाशिक समावयवता, ब है आंतरिक एवं बाह्य कंका कक्षक संकुल, और स है निम्नलिखित संकुलों के सूत्र लिखिए। पहला है टेट्रासाइनिडोनिकेलेट और सेकंड है आयन। तो इन पर आपको क्या करना है, टिप्पणी लिखनी है। आगे आ जाइए दोस्तों, आगे देखते हैं क्वेश्चनों का आपके जो इसका चौथे क्वेश्चन का दूसरा है उसे एक बार क्लियर कर लेते हैं। ये देखिए दूसरा है टेट्रा एमिन एव बायो ये वाबोमिडो कोबाल्ट, थर्ड है नाइट्रेट, थर्ड नाइट्रेट, और तीसरा है पोटेशियम ट्राइक्लोरिडोएथिलीन प्लेटी प्लेटिनेट सेकंड, प्लेटिनेट सेकंड है। अब देखिए यूनिट थर्ड जो है, इकाई थर्ड है, यहाँ से क्वेश्चन पूछा गया आपके, उन्हें देखते हैं कौन कौन से हैं। फाइव नंबर का क्वेश्चन है आपके, अथवा का क्वेश्चन भी कर लेना है, आप चाहे तो इसको कर सकते हैं या फिर अथवा का जो क्वेश्चन है इसे कर सकते हैं, जो आपको अच्छा लगता है, ये नहीं है दोनों कर दें अपन।
देखिए, निम्नलिखित बिंदुओं पर लैंथेनाइडों की विवेचना कीजिए। अ है इलेक्ट्रॉनिक विन्यास, ब है ऑक्सीकरण अवस्था, स है चुंबकीय गुण। और जो इसके अथवा में है उसे देखिए। सिक्स नंबर का निम्नलिखित पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखी है। एक्टिनॉइड तत्व अधिक संख्या में जटिल यौगिक बनाते हैं। ब है परमाणु क्रमांक बढ़ने पर एक्टिनॉइडों की त्रिज्या घटती है और स अति भारी तत्व। तो इन पर आपको क्या करनी है, टिप्पणी लिखनी है, चाहे से आप ये कर सकते हैं या फिर फाइव नंबर का इसके अथवा के ऊपर का है उसे कर सकते हैं। जो आपको आता है वो बेस्ट लगता है जिसे कीजिएगा। अब देखिए सेवन जो अपना क्वेश्चन है उसे देखिएगा यूनिट फोर से। यूनिट फोर से जो क्वेश्चन पूछे गए हैं वो देखिए सेवन नंबर का, जल में पदार्थों के रिडॉक्स स्थायित्व की विवेचना कीजिए। बी है मैग्नीज के लिए पोरबैक्स और आरेख खींचिए, इसकी व्याख्या कीजिए। मोस्ट क्वेश्चन है, इसे लगा लीजिएगा, दोनों मोस्ट क्वेश्चन है। जल के पदार्थों में रिडॉक्स स्थायित्व की विवेचना करनी है और मैग्नीज के लिए पोरबैक्स आरेख खींचिए, इसकी व्याख्या करनी है। और यदि आपसे ये दोनों नहीं आते हैं, पहली बात तो आपको याद कर लेना है, और एग्जाम में यदि आपसे नहीं आते हैं तो आप अथवा का कर सकते हैं। अथवा का देखिए किस टाइप से क्वेश्चन पूछा है। एट नंबर का है असमानुपातन और सेकंड है इलेक्ट्रोड विभव। इन दोनों में से आप कौन सा भी जो आपको अच्छा लगता है उसे करिएगा। जो मोस्ट है, पहली बात मैं बता दूं, दोनों क्वेश्चनों को याद कर लीजिएगा, ऊपर के दोनों क्वेश्चन और नीचे के जो ये क्वेश्चन हैं इन्हें ज़रूर याद कर लीजिएगा, क्योंकि मोस्ट क्वेश्चन है 2021 में ज़्यादातर संभावना है इनके आने की। और मेरे पास ज़्यादातर कमेंट यही आ रहे हैं, सर मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताओ, तो मैं आज आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन है अपने वही बता रहा हूँ, इन्हें याद कर लीजिएगा। ये मत देखिएगा पेपर है पेपर नहीं है, मोस्ट क्वेश्चन है, इन्हें याद कर लीजिएगा। अब देखिए अपन उसका बी है, बी देखते हैं क्या है। <clears throat> फ्रॉस्ट आरेख क्या होते हैं, उदाहरण द्वारा फ्रॉस्ट आरेखों की उपयोगिता समझाइए। फ्रॉस्ट आरेख क्या होते हैं, उदाहरण द्वारा फ्रॉस्ट आरेखों की उपयोगिता समझाइए। एग्जाम प्लान जो यूनिट फाइव है यहाँ से क्वेश्चन पूछे गए हैं, इनको एक बार देखते हैं कौन कौन से क्वेश्चन है। परंतु ये जो क्वेश्चन है मोस्ट क्वेश्चन है, इसे लगा लीजिएगा, अच्छा है। 2021 में आने की ज़्यादातर संभावना है क्वेश्चन, क्योंकि ये जो क्वेश्चन है आपके 2016 के अंदर पूछा गया है। 2016 में ये क्वेश्चन आया है और 2017 में भी आया है, पेपर उठा के देख लेना। तो 18-19 में नहीं आया तो 21 में आने की संभावना है। यूनिट फाइव जो है यहाँ से नाइन नंबर का क्वेश्चन है, वो देखिए, लक्स फ्लड के अम्ल क्षार सिद्धांत को समझाइए। लक्स फ्लड के अम्ल क्षार सिद्धांत को समझाइए। Exam plan Lux Fuld theory of acid base. तो अम्ल क्षार सिद्धांत को आपको यहाँ पर बताना है, लक्स ब्लड के अम्ल क्षार सिद्धांत को बताना है। मोस्ट क्वेश्चन है, अच्छे से याद करके जाना है एग्जाम में, सौ परसेंट ये क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा। तो आगे देखिए, आगे जो क्वेश्चन है अपना जो नाइन नंबर का बी है, इसे देखिएगा। संयुग्मित अम्ल क्षार युग्म में परस्पर क्या संबंध है, ब्रोनस्टेड अम्ल क्षार अवधारणा के आधार पर समझाइए। मोस्ट क्वेश्चन है, देखिए दोस्तों इसे भी याद कर लेना है। संयुग्मित अम्ल क्षार युग्म में परस्पर क्या संबंध है, ब्रोनस्टेड अम्ल क्षार अवधारणा के आधार पर समझाइए। और सी है निम्नलिखित में से लुईस अम्लों व क्षारों को पृथक कीजिए। इसको देखिए लुईस अम्ल और क्षार जो है इनमें से पृथक करना है, इनमें से लुईस अम्ल कौन से हैं और क्षार कौन से हैं ये आपको यहाँ से देखना है। और अथवा में यदि आपसे ये नहीं आते हैं तो आप अथवा का क्वेश्चन कर सकते हैं। अथवा के क्वेश्चन है आपके टेन नंबर का क्वेश्चन है, निम्नलिखित पर टिप्पणी लिखिए। निम्नलिखित पर टिप्पणी लिखनी है, द्रव SO2 में अम्ल क्षार अभिक्रियाएं हैं और बी है स्ववियोजन और सी है समतल प्रभाव। सी आपको दिख नहीं रहा होगा परंतु ये है समतल प्रभाव और स्ववियोजन द्रव SO2 में अम्ल क्षार अभिक्रियाएं। तो ये थे आपके मोस्ट क्वेश्चन, एक बार इनको स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा और इसका भी ले लीजिएगा और एक इसका ले लीजिएगा, स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा और इनको क्लियर कर लीजिएगा। और यदि इनकी पीडीएफ चाहते हैं तो आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी। तो ज़्यादा से ज़्यादा क्लास को शेयर एंड लाइक कीजिएगा। वंदे मातरम, जय हिंद।